जिसी क्रश्णा कैसे हैं आप सब उमिद करती हूँ खुश होंगे सुखी होंगे संपन होंगे परिवार समेट जो भी मेरे वीवर से सबस्राइबर से इस कोरोना काल में अपना और अपने परिवार का पूरा पूरा ध्यार रखें स्वस्त रहें दोस्तों आज क्rymah मैं आपको बता रही हूँ यह उपए आपको गुरुवार के दिन करना है। इस उपए को यदि आपने गुरुवार के दिन किया कम से कम तीन गुरुवार आप इस उपए को करें और देखें दोस्तों आप जो सोचेंगे, आप जो कहेंगे, आप जो बोलेंगे, जिस चीज को सामने रख करके, जिस चीज को धै बना करके, आपने इस उपाय को किया होगा, भगवान की खृपाशे, आपका वो काम बहुत जल्दी पूरा होगा. वैसे दोस्तों, गुरुबार के दिल, हमेशा कोसिस करें, पीला रंका कपड़ा पहने, यदि पूरे कपड़े आप पीले नहीं पहन सकते हैं, तो कोई एक आदा कपड़ा तो सरीर में हमेशा गुरुबार के दिल पीले रंका रखे ही रखें, जिससे आपके घर में लक्षमी का वास होता है और आपके ब्रक्षपति आपके गुरु मजबूत होते हैं जिससे आपका आप और आपका परिवार कभी भी गलत संगत में नहीं बढ़ता है हमेशा उच्च विचारों के आधिन रहता है उनकी सोच गहरी होती है परिवार का मान सम्मान बढ़ता है तो एक पी जुगों को जो बड़े बुजुगे उनके पैडश हुए ताकि उनकी सुभाष्यवाद आपको मिले ताकि जहां पर भी आपकी शर्वीश है आपके जो भी बोश होंगे वो आपके उपर फुश रहेंगे नोक्री में धंधे में आपकी बरकत होगी यदि आप पढ़ाई क कर रहें तो जो भी आपके अध्यापक है वे आपके उपर खुश रहेंगे सदेव गुर्णी आपके उपर क्रिपाव बनी रहेगी हर गुरुवार को पीपल के पेड़ पर हल्दी वाला जब अवश्य ही चड़ाए तुलसी माता का जो गमला है वहाँ पर संध्या समय एक अवश्य ही लगाए यह चोटे-चोटे से नियम है यदि इनको आप हर गुरुवार फोलो करते रहते हैं तो बहुत बढ़िया रिजल्ट आपकी लाइफ में आता है गुरुवार के दिन और कुछ करें या नहीं कर पाते हो तो जहां पर केले का पेड़ लगा हो केले का पो तीन बार ओंग ब्राम ब्रश्पतिय नमा इस मंत्रो को बोलता है जिन्दगी भर वह इजद की जिन्दी जीता है मान संमान की जीता है पढ़ाई लिखाई में हमेशा अगे निकलता है और बहुत ज्यादा उसे लाइफ में सक्सेस मिलती है और यह उपाई जो मैं आपको ब लेना है और उसका आपको दीपक बनाना हैं कितने तीन दिपक आपको बना लेने हैं तीनों ृडिक कर लें और आप किस करें दोनों मेंसे कोई भी एक जगा या तो आप अपने घर के पुझह स्थान में उपाय को कर सकते हैं या फिर पीपल के पेड़के बीचे आप इस उपाय को कर सकते हैं ठीक है तीनों दीपक आपको लाइन से रख देने हैं और तीनों ही दीपक में आपको पीली सरसों डालनी कैं छाहे आप पीपलके पेड़ के नीचे करें या फिर आप अपने घर में पूजा इस्थान में करें इन दिनों के सिवाई दोस्तों यदि आप इसको केले के पुधे के पास जाकर के करेंगे तो भी बहुत बढ़ी हां रिजल्ट आएगा ठीक है लेकिन केले का पुधा हर जगा आवाई रिबल नह चामने जला दें उसके बाद में आप सिर्थ एक माला का जाब करें ओम ब्रह्म ब्राष्पतिये नम्हां माला आपको तुलसी की लेनी है इस मंत्र का जाब कर लेने के बाद वह तीनों ही दीपक आपको प्लेट में रख करके उसी दीपक से आपको भगवाय श्रीहरी की आर प्रणाम करें उसके बाद में उसमें से एक दीपक उठाएं और जहां आपका मठका है वहां आप एक दीपक को रख दें दीपक का मुग पूर्वदिशा की ओर रखें ठीक है और एक दीपक उठा करके आप अपनी तिजोरी के उपर रखतें बस आप देखेंगे दोस्तों आपके घर में धन धान्य भर जाएगा माता लक्षमी आपके घर का पता पुछते हुए आएंगी एक दीपक आप पूजा इस्थान में ही जलने दें यदि आप इस उपाय को पी आपकी के दोनों दीपक आपको अपने घर में लाकर के जहां मैंने बताया है एक पनिहारे पर एक तिजोरी के उपर रख देना है रास्ते में यदि दीपक बुछ जाते हैं तो कोई टेंशन नीए घर में लाकर के उन्हें फिर से आप जलाने लेकिस शुरुआत आपको एक वारट बढ़ इस मंत्र को बोले और विधी को कम से कम विफिर से बतादू दोस्तों तीन गुरुवार तो अवश्य करें तीन गुरुवार पांच गुरुवार उसके बाद आपको डिपेंट करता है कि आपको कितना करना ही लेकिन आप इसको करके देखें धन धान्यशे आपका घर हड़ जाएगा बहुत बढ़ियां उपाएं दोस्तों लाग जवाब उपाड़ेंगा करने के लाग करके देखें करते रहें खुश रहें यह सब कुछ करने में कहीं कोई तकलीफ पड़ती हो कोई इसी बात हो जो आपकी समझ में ना रही हो तो कमिल बाक्स में लिख करके पूछे आवश्य करते रहें खुश रहें जैसी करशन